हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू माई चैनल दोस्तों यहाज का जो हमारा टॉपिक है यह है सॉल्ड पेपर सीनिर टीचर कॉम्टिटिव एक्जाम 2016 का हिंदी का यह पेपर है एक जुलाई 2017 को यह पेपर हुआ था और इसकी की जो इशू हुई है वो 15 फरफरी 2018 को हुई है दोस्तों अगर अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें अगर डिसलाइक करें तो कारण बताएं कि डिसलाइक क्यों किया फर्स्ट कोशन है निम्न अंकित में से विश्मादी बोधक अविव का उधारन है अंसर एसका फोर्थ वाख पोशन नंबर सेकंड निम्न में से किस विकल्प में सबी शब्द जाती वाचक संग्या है अंसर एसका सेकंड पुस्तक पहाड नदी निम्न में से किस विकल्प में सबी शब्द भाव वाचक संग्या नहीं है अंसर एसका फोर्थ दानव मनुष्य ब्रहमन निम्न में से किस वाक्य में सम्मंद वाचक सरुनाम का परियोग नहीं हुआ है अंसर है इसका थर्ड तुम अपनी कुस्तक पढ़ो प्रेरणार तक किर्या का उधारन नहीं है अंसर है इसका फोर्थ वह खाना खाकर सो गया निम्न में से किस वाक्यों में से कौन सा वाक्य मिश्र वाक्य नहीं है अंसर है इसका फर्स्ट बादल खूब गर्जे किन्तू वर्षा नहीं हुई द्वन्द समास किस शब्द में नहीं है अंसर है इसका फोर्थ मंत्री परिशर किस समास में विशेशन, विशेशे या उपमे उपमान का सम्मन्ध होता है अंसर है इसका सेकंड करमधार्य समास में वागी शब्द का संदी विचेद है सेकंड वाग प्लस इश इसमें से इनमें से विशेशन उपवक्य है अंसर है second जो रुपिये मुझे मिले थे वे खर्च हो गए इन में से कौन सा वाक्य सेयुत वाक्य है अंसर है इसका लड़का आया किंतु वे रुका नहीं फोर्थ नीमन में से कि शब्द में व्यंजन संदी है अंसर है इसका third तद अनुसाद इन में से कि शब्द में आपादान तत्पुरु समास है अंसर है इसका first पदजूद कि शब्द में प्रय उपसर्ग नहीं है अंसर है इसका second परत्यक्ष में इन में से कि शब्द में गार परते ही नहीं है अंसर है इसका fourth उदगार इन में से कौन सा शब्द सखी का परियावाची नहीं है अंसर है इसका सेकिंड ललना इन में से किस विकल्प में विलोम शब्द है अंसर है फस्ट है खंडन मंडन इन में से कौन सा शब्द वानी के अनेकार्थ में से नहीं है अंसर है इसका थर्ड तीर किस विकल्प में योगिन शब्द का अर्थबेद सुमिलित नहीं है अंसर है इसका सेकेंड प्रेक्षक प्रेशक भेजने वाला देखने वाला जिसका काम या प्रियोजन सिद्ध हो चुका हो वाक्यांज के लिए एक शब्द है अंसर है इसका खोड़ कृत कार ये निमन अनकित में से अशुद सब्द है अंसर है इसका थर्ड उच्छ रंकल निमन में से कौन सा गुन संदी का उधारन नहीं है अंसर है इसका फोट पर्तवी पर्तवी श्वर अती उपसर्ख से बना हुआ शब्द नहीं है अंसर है इसका थर्ड अतीती निवन में से पुत्री शब्द के प्रियाईवाची शब्द का सम्हू कौन सा है? अंसर आइसका फोर्थ तनिया, आत्मजा, नंदनी, तनुजा दिज शब्द का सही अर्थ सम्हू है? अंसर आइसका सेकेंड पक्षी, दान्थ, चंदर्मा जरट, जठर शब्द युग्म का अर्थ है? अंसर आइसका फोर्थ बूड़ा, पेट उत्तरवय पुर्व के मध्धे की दिशाव वाक्यांज के लिए सार्थक शब्द है? अंसर आइसका फर्स्ट इशान इन में से शुद शब्द है? अंसर आइसका फर्स्ट सो धरन सहीत उत्तर दीजिए बड़ों के साथ छोटों की भी निप जाती है ये अर्थ बताने वाली लोको उक्ती कौन सी है? अंसर आइसका फोर्थ हती के पाउं में सबका पाउं समाए धातेवे पर्सन 31 से 34 तक के उतर निमन अंकित एपठीद गाद्यान से दें ये गाद्यान से एपठीद इसको देखके 31 से 34 तक के उतर देने है अभी इपशित शब्द का क्या अर्थ है? अंसर आइसका सेटेंड चाहा हुआ हा चाहा हुआ 32 फल ने मिलने बर कौन निराश हो जाते हैं? अंसर है फर्स्ट अधिक आशावादी व्यक्ति निराशा को किसके सामान बताया गया है? अंसर है फोर्थ गहने अंदकार के समान मानसिक अशान्ति का पर्मुक कारण क्या है? अंसर है थर्ड निराशा समिधान की आठवी अनिसुची में अब तक कितनी भाषाईं समलित की जा चुकी हैं? अंसर है इसका थर्ड टॉंटिटू उत्तर पर्डेश सरकार द्वारा 1947 में गठी देव नागरी लिपी सुधार समिती के अध्यक्स कौन थे? अंसर है इसका सेकेंड आचार्य नरिंदर देव निंदक नेरे रखिये कहकर कभीर निंदा करने वालों को अपने नज़्दीक रखने की सला क्यों दे रहे हैं? अंसर है इसका फोर्थ वे हमारी कमियां दूर करके हमारे अंदर अच्छाई का संचार करते हैं माखनलाल चतूरवेदी द्वारा रचित पुष्प की अभिलाशा में पुष्प ने क्या इच्छा व्यक्त की है? अंसर है इसका सेकेंड राष्टे बलीदानी सैनिकों के चरण इसपर्ष करने की माता का आंचल नामक पाठ किस उपर्ण्यास का अंच है? अंसर है इसका फर्ष्ट देहाती दुनिया जोर्ज पंचन की नाख कहानी किस ने लिखी है? अंसर है इसका थर्ड कमलेशवर ने साना साना हात जोडी यात्रा वर्तांत में किस जगें की यात्रा का वर्णन किया गया है? अंसर है फोर्थ गंतों को और उसके आगे हिमाली की याक्रा रितु राजगी कन्यादान कविता का केंद्रे विशे क्या है अंसर है इसका फोर्थ इस्त्री के परंपरागर्थ आदर्शी करण का परतिकार करना दार दुरुन पलना बिछुना नव पललव के परति प्रातेही जगावत गुलाब चटकारी दे उग्द कवित में देव ने बसंत को किस रूप में चित्रित किया है अंसर है इसका सेकिंड बालक के रूप में संगतकार कविता किसके दुआरा लिखी गई है अंसर है इसका फर्स्ट मंगलेश डबराल के दुआरा स्वातंतर्य उपासक महरणा परताब पार्ट के आधार पर बतायेगी रहीन परताब की किस चर्ट्रिक महांता से परभावित हुआ है अंसर है इसका फर्ड प्राई इस्त्री को मा के समान मानना लेखक विश्णुकान शास्त्री और उनके साथी मुक्ती युद्याओं के शिवर में क्यों गए थे अंसर है इसका फोर्थ ए सामरिक सामगरी भेट सोरूथ देने के लिए घंदुन की चोटी रोटी राखी है सिफाहीन की कांदे में जनुराख्यों माला राखी गर में उप्रियुक्त पंक्तियों की रचनाकार कौन है अंसर है इसका फर्ड भूशन्थ अनुकी प्रिक्षय कहानी का मूल विशे क्या है अंसर है इसका फर्स्ट प्रमात्म तत्व की सर्व या पक्ता का उद्गाटन करना पोशन नम्बर 49 बड़े घर की बेटी कहानी का क्या उद्देशे है अंसर है फर्स्ट घर परिवार को बिखरने से बचाना पोशन नम्बर 50 शरंड़ाता कहनी का केंद्रे पातर कौन है अंसर है थर्ड दिविंद्र लाल देव सेना का गीत परिशाद की किस रचना से लिया गया है अंसर है इसका सेकंड इसकंद गुप्त से अग्ये रचित यह दीप अकेला कविता में दीपक किसका परतीक है अंसर है इसका फर्स्ट वियस्टिका जाईसी रचित बारा मासा कविता में किस नाईका की वियत्था कथा चित्रित है अंसर है इसका सेकंड नागमती कुटज निबंद में मनुश्य के लिए क्या संदेश दिया गया है अंसर है इसका 4 सामान्य वस्तों में चिपेवे विशेश गुणों को पहचानने का बिश्म सानी के आत्मकथा का शीर्शक है अंसर है इसका 3 आज के अतीत शुर्दास की जोपड़ी प्रेमचंद के किस उपन्यास का अंस है अंसर है इसका 1 रंग बुनी बिस्क पो हर की माटी पाट की शैली में लिखा गया है अंसर है इसका 4 आत्मक पथाक्मक यह एक सचाई है शक्ती ही जीवन और कमजोरी ही मिर्ट्यू है शक्ती परमसुख है जीवन अजर अमर है उप्रियूट कथम किसका है अंसर है इसका 3 स्वामी विवेका नंद का तुलसी हाय गरीब की कभवन नय निश्वल जाए मरे बेल की चाम सो लोह भसम हवे जाए उप्रियूट पंठिया की सिवन निबंद से उद्रत की गई है अंसर है इसका 2 दिनों पर प्रेन जगती तलका मल दोने का गगगा यमुना में भास अकूं उप्रियूट पधान्ष किसकविका है अंसर है इसका 1 माखनलाल सत्रुवेदिका निम्न में से अग्य की रचनाओं का सही समू कौन सा है अंसर है इसका 2 भगर दूद चिंता आंगन के पार दुआर पिटिखा थी वे दुंदले परकास की कुछ तुकों और लेवद पंठियों की उप्रिक पंठिया किस कविता से उद्रत है अंसर हैस का 1 कञ्या द्यान से हमारे हरी हरील की लकरी कहकर गोपिया क्या संदेश देना चाती है अंसर हैस का 4 एक निष्ट प्रेम का निम्न में से कौन सी रचना तुलसी दौरा रचित नहीं है अंसर हैस का 2 अध्यात्म रमाएं रस्कान ने किस्षे दिक्षा प्राप्त की अंसर है इसका फोर्थ गोस्वामी विठलनाथ से इस्त्रियां गालियां सहलेती हैं मार भी सहलेती हैं पर मेके की निंदा उनसे नहीं सही जाती उपर्युक्त पगती प्रेमचंद की किस रचना से उद्रत है अंसर है इसका सेकंड बड़े घर की बेटी शास्तर में लिखा है जिसके पुत्र नहीं होता उसकी मुक्ती नहीं होकती उपर्युक्त पंक्ती किस कहनी से उद्रत है अंसर है इसका थर्ड ताई अहा कितना बोला सुंदर ये कितनी सरल चित्वन उपिव पंक्ति किस कहानी कार की है अंसर है सेकेंड जैसंकर परसाद की खावू उजाडू जीवन पदती के कारण हम अपनी सब्वेता संस्क्रिती और धर्थी को उजाडने में लगे वे हैं अपना मालवा पाट के अनुसार है खावू उजाडू सब्वेता किसकी देन है अंसर है इसका थर्ड अमरिका की यथा इसमें रोचते विश्वन निबंद संगरे से उद्रत है अंसर है इसका फर्स्ट विराम चिन हम दूर दस्टन पर बोलेंगे हम समर्थन शक्तिवान हम एक दुरबल को लाएंगे उप्रिव पंकियां किस कवी की है अंसर है इसका फोर्थ रगवीर साहे कुमर नारायन की कवीता के बहने रचना उनके किस काव्य संगरे में संकलित है अंसर है इसका फोर्थ इन दिनो महादेवी वर्मद्वारा रचित भक्तिन की सिविद्या की रचना है अंसर है इसका फर्ड संसे समर्णा आत्मक रेखा चित्र सिल्वर वेडिंग की कहनी का केंद्रिय पात्र है अंसर है इसका सेकंड येशोधर बाबू अतीत में दबे पाउं यात्रा बरतांत के लेखक है अंसर है फोर्थ ओम थान्मी डायरी के पन्य नामक डायरी अंस लेखेका ने किसको सम्मोदित करके लिखा है अंसर है इसका फर्स्ट किट्टी को शब्द में अंतरनीत अर्थ को व्यक्त करने वाले वैपार को क्या कहते हैं अंसर है थर्ड शब्द शक्ति गोडी रिति के समझ में कौन सा कथन सही नहीं है अंसर है इसका सेकंड ये शंगार रस्की अभी विंजना के लिए उपिक्त होती है कावे शोभाया करतारो द्रमा गुना कावे गुन की ये परिवशा किस आचारे ने परस्तित की है अंसर है फूर्थ वामनने लोक ये शास्तर के विरुद उपदकरम होने पर कौन सा कावे दोश होता है अंसर है इसका फर्स्ट दुश्क्रमत्व पागल सी प्रभू के साथ सभा चिल्लाई उपमा अलंकार के उधारन में साधरन दर्म कौन सा है अंसर है सेकेंड चिल्लाई इनमें से किस विकल्प में अलंकार और उधारन सुमिलित नहीं है अंसर है इसका फोड यमक हे उत्रा के धन रहो तुम उत्रा के पास सरहय पाद को हिंदी का पर्थम कवी मानने वाले विद्वान है अंसर है इसका थर्ड रहूल सांकरत्यान इदि में से किस विकल्प में रचना और रचनकार सुमिलित नहीं है अंसर है इसका सेकंड परमाल रासो दल्पत विजे बक्ती अंदोलन के इसलामी आतर्मन से प्राजीत हिंतु जनता की ऐसा है और निराशा मने अस्तिती का परिणाम था ये कथन किसका है अंसर है इसका फर्स्ट आचारे रामचंदर शुकल का इन में से किस विकल्प में रचना और रचनकार सुमिलित नहीं है अंसर है सेकिंड अंग वधू सुन्दर दास हिंदी रिती ग्रंथों की अखंड परंपरा चिंता मनी तिरपाटी से चली ये कथन किसका है अंसर है थर्ड आचारे रामचंदर शुकल का इन में से कौन सी रचना लक्षन ग्रंथ नहीं है अंसर है इसका फोर्थ बिहरी सत्सई इन में से किस विकल्प में रचना और रचनाकार सुमिलित नहीं है अंसर है थर्ड वेदही वनवास मितली शरण गुप्त अंधेरे बंद कमरे उपन्यास के रचनाकार है अंसर है फर्स्ट मोहन राकेश इन में से किस विकल्प में कहानी और कहानीकार सुमिलित नहीं है अंसर है इसका फर्स्ट यही सच है उशा प्रियम गंदा इन में से कौन सी बोली फश्चिंग हिंदी के अंतरगत नहीं आती है अंसर है इसका थर्ड बगेली सघन कुंज चाया शुखद सितल मंद समीर मन हवे जात अजो वहे वा यमुना के तीर पंक्तियों में शब्द शक्ती है अंसर है फोर्थ आर्थी वियंजना मदु में वसंत जीवन वन के बह अंतरिक्ष की लहरों में कब आये थे तुम चुक्के से रजनी के पिछले पहरों में उपरियोत पंक्तियों में काव्वे गुण है अंसर है इसका थर्ड मादुर्य गुण जहां ऐसे शब्दों का परियोग हो जो किशी शास्तर में परसिध होनी पर भी लोक विवार में ऐ परसिध हो वहां कौन सा अव्वे दोश होता है अंसर है सेकिंड ऐ परतित्व द्रग उर्जत तूटत कुटुम जुरत चतुर चीत परिती परति गांठ दुर्जन ये दई नई ये रिती पंक्तियों में अलंकार है अंसर है इसका फोर्थ ऐ संगती परबल जो तुम में पुर्शार्थ हो सुलब कौन तुम्हेने पतार्थ हो परगर्ति के पत्थ में विच्चरो उठो भूवन में सुक्षांती भरो उठो पंक्तियों में परियुक्त चंद है अंसर है इसका फोर्थ दुरुत विलंबित सुनी केवट के बेन प्रेम लपेटे अठपटे भीसे करुना एन चितह जान की लखन तन इन पंक्ति में परियुक्त चंद है फर्स्ट सोर्था सात्विक अनुभाव का बेद नहीं है अंसर है सेकेंड उच्वास बत्रस लालच लाल की मुरली धरील लुकाई सोहे करे बोहीनी हसे देन कहे नटी जाए इन पंक्ति में कौन सा रस है अंसर है थर्ड श्रमगाव अस्टिचाप के कवियों में समलित नहीं है अंसर है फोर्थ सुन्दरदास कबीर के विश्य में इन में से कौन सा कथन गलत है अंसर है इसका सेकेंड वे शंक्राचार्य के अधवेत वात से एफरभावित रहे हैं राम चरित मानस के बालकांड में इन में से कौन सा परसंग समाहित नहीं है अंसर है फोर्थ राम राज्य अभिशेक की तयारी देखो नंदद्वार रथ ठडो बहुरी सकी सुफल कसूद आयो परियो संधे उर गाडो यहां सुफल कसूद किसके लिए परियुक्त हुआ है अंसर है इसका फर्स्ट ए पूर्थ जहां बैठावे तितही बैठूं बेचे तो बिग जाओं उख्ट पंक्ती में मीरा का कौन सा मनोभाव वियंजित हुआ है अंसर है इसका फर्ड अनन्य समर्पन जुवती जोने में मिल गई नेक नै होती लखाए सौंदे के डोरे लगी अली चली संग जाए परस्तू दोहे में कौन सी नाइका का चितरन हुआ है अंसर है इसका सेकिंड शुकला अभी सारी का भर गया ऐसा हिर्दे दुख दर्ग से फेन या गुदबुद नहीं उसमें उठा खेंच कर उचवास बोले सिर्वे पार्थ मैं जाता पितामा पास हुई कुरू छेतर की उफ्थ पंक्तिया किस चरितर की मनोदशा को व्यक्त कर रही है अंसर है इसका थर्ड युदिस्टर जिन वन भूलने जावनता गेंद गवय गिड राज तिन वन जंबुकू ताखड़ा उधम मंडे आज उप्रिव छंद के अनुसार सिंग के वन में कौन दमा चोपड़ी मचा रहा है अंसर है इसका आरपिस ने डिलिट किया है असाध्य विर्णाक का संगीत सुनते ही राजा को क्या अनुबह हुआ अंसर है फोर्थ उनका एंकार नस्ट हो गया उध्सा नामक निवन्द के अधार पर बताईए कि दुख के वर्ग में जो इस्थान बहका है वही इस्थान आनंद के वर्ग में किसका है अंसर है इसका सेकेंड उध्सा हो का परिंदे कहानी के अधार पर बताईए कि मेजर गिरीश नेगी लतिका को मैन इटर आफ कुमाउ कहकर क्यों संब्धित करता है अंसर है इसका फोर्थ उसे चिडाने के लिए निमन अंकित विद्यों में से व्याकरन सिक्षन के लिए उप्युक्त विद्धी नहीं है अंसर है इसका सेकेंड अनुप्रनात्मक विद्धी निमन में से हरबर्टिये विद्धी से संब्धित कौन सा कथन असक्य है अंसर है इसका फोर्थ यह विद्धी बोधिस्तर के शिक्षन से संब्धित है निगमन विद्धी के सिध्धान्त है अंसर है इसका सेकेंड सामान्य से विशेश सहाचर्य विदी का अविश्कार किस ने किया अंसर है इसका सेकेंड मौन्टेन स्रीने सही सुमिलित कीजिए अंसर है इसका फोर्थ अंसर इसका होगा फोर्थ एकाई विधिके के स्वपान में ग्रह कारे परदान किया जाता है अंसर है इसका 4 चतुर्थ एकाल खंड योजना किस विधिका विभाजन है अंसर है इसका RPC ने डिलीट किया है दल शिक्षन का सरपर्थम प्रयोग किया गया अंसर है इसका 4 भावर्ड विश्वे जाले में बाशा संसर्ग विधि की विशेश्टाओं से सम्मंद नहीं रखने वाले कथन को छाट ये अंसर है इसका 3 इस विधि में वियाकरण का वहवारी ज्यान ना दिया जाकर सेदान्तिक ज्यान दिया जाता है रेखिय अभी करमित अनुदेशन का दूसरा नाम है अंसर है इसका 2 भावर्य अभी करमित अनुदेशन निम्न में से कौन सी विधि अपेक्शाकरत वियो साध्य मानी जाती है अंसर है इसका 2 भाशा शिक्षन यंत्र विधि सुक्षम सिक्षण अध्यापन नियंतृत अध्यास का सुत्र है अंसर है इसका 3rd, एलन और इव अध्यापक का सैम्ती में सिर हिलाना किस कुनर्गुलन के अंतरकत आता है अंसर है सेकंड सकरात्मक अशाब्धिक कुनर्गुलन संचालन, हावभाव, मौखिक, द्रिश्य, परिवर्तन, विराम, आदी, घटक निमन में से किस सुक्षम, शिक्षन, कोशल के घटक है अंसर आइसका थर्ड, उदिपन, परिवर्तन, कोशल शर्वन, पठन, लेखन, आदी किस उद्देश्य के अंतरकत आते हैं अंसर आइसका 4, कोशल आत्मक उद्देश्य, कुछ विशेष्ट उद्देश्यों की पूरकी हेतू विध्यार्तियों को ऐसे एक दूसरी की पूरक अनुवतियों से युक्त, किरियाएं कराना जो मिलकर एक एकाई बन जाती है उपरोक्त कथन निम्नम से किस से संबन दित है? अंसर आइसका 3, एकाई यूजना सीता वाद किस तरह की सिक्षन साहिक सामगरी है? अंसर आइसका 2, स्रव्वे निम्न अंकित में से कौन सा जोड़ा सुमिलित नहीं है? अंसर आइसका 4 वेदता, परिक्षक की रूची भावना वैव दर्ष्टी कौन का मुल्यांकन पर परभाव पड़ता है? सता तैमं व्यापत मुल्यांकन की विशेषता नहीं है अंसर आइसका 4, विध्यार्तियों में रटने की परवर्ती विक्सित करना मुल्यांकन शिक्षन आयाम किसके द्वारा परतिपादित किया गया? अंसर आइसका 1, ब्लूम इन में से कौन सा कथन गल्थ है? अंसर आइसका 2, स्वर एगोष दहनिया होती है इन में से किस विकल्प में सभी दहनिया दमते है? अंसर आइसका 4, तै थैस है निमनी लिकित में से तक्षम शब्द है अंसर आइसका फर्स्ट मुख इन में से किस विकल्प में एक पी तक्षम शब्द नहीं है अंसर आइसका सेकेंड इट मुच पहचान उर्दू शब्द किस भासका है अंसर आइसका थर्ड तुर्की इन में से कौन सा तदबव शब्द है? अंसर है इसका 4th, कोयल इन में से कौन सा शब्द विदेशी मूलका नहीं है? अंसर है इसका 2nd, पानी निमन अंकित में से देशत शब्द है, रेवड भावाचक संग्या का उधारण है? अंसर है 3rd, योवन निमल एकिति में से कौन सा शब्द विशेशन नहीं है? अंसर है इसका सेकेंड दोका अकर्मक किरिया का उधरन है? अंसर है फोर्थ रोना इन में से किस वाक्यम में पूरु काली किरिया पर्युक्त होई है? अंसर है थर्ड बालक पढ़कर सो गया इन में से कौन सा सब्द भेद अव्यव क्यालाता है अंसर है फोर्थ किरिया विशेशन इन में से कौन सा सब्द समुच्चे बोधक अव्यव नहीं है अंसर है इसका थर्ड सामने इन में से क्या भी बोधक अव्यव नहीं है